हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं प्रदेश के कमी को लेकर दो दिन से सेकड़ो किसान धरने पर बैठेएं किसानों को क्रिशी कनेक्षनों की विद्यूत वक्रों की कमी के कारण क्रिशिट ट्यूब वेलो की मोटर वो अंडे उपकरन जल रहे हैं जिसके चलते खेतों में खड़ी फसल जल रही है किसानों ने मंगलवार को बाड़ मेर जिला प्रमु को ग्यापन सोब कर बिहांड के 220 किलो वाट का बिजली घर बनाने की मांग रखी है वो पूर्व में बिजली घर पर मौझूट ठेके पर लगे करमचारियों को नीमती रूप से सप्लाई के लिए पाबंध किया जाए एवं भिहांड सहाय कभियंता कारेले में एयन का पद भरा जाए इन्ही मांगों को लेकर अनिश्चित कालिन धरना वो आंदोलन दुसरे दिन लगातार जारी पिछले कई तिरों से तकनीकी कमी के कारण लोड बढ़ जाने से शेत्र के क्रिश्री कनेक्शनों के आपूर्ती बादित हो गई मंगलवार को सहयक अभियंता कारेले बिहाड के आगे चल रहे अनिश्चित कालिन धरने की किसानों वो डिसकॉम कर्मचारियों वो जिला प्रमुक के बीच दुसरे दोर की वारता हुई जिसमें किसानों की मांग रही की शेत्रिय विधायक अमीन खा धरना स्तल पर पहुच कर ठोस आस्वाशन दे तभी धरना समाप्त किया जाएगा इस मोके पर बाणमिर जिला प्रमुक महेंदर चोधरी, शिव प्रदान महेंदर जानी, कॉंग्रिस यूत अध्यक्ष लक्षमन गोडारा, एएन उमेदा राम बेनिवाल, दीन दयाल योजना, बिहांड सर्पंच तन सिंग, पुनमा राम गोडारा, मोखाप सर्पंच पहल जागरू टीवी के बाढ़ मेरसे ठाकरारा मेघावल की रिपोट झाल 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 झाल